गूर्णिंग फिफ्ट क्लास बेटा हमने इंग्लिश में लेस्न डीड किया था इंपरर्स न्यू क्लोस इसकी एक्सरसाइज मैंने आपको फाइंड आट करने के लिए बोली थी और अगर आपने फाइंड की है तो आप इसमें से मैच कर सकते हैं ओके आज हम करेंगे सबसे प आपनेंट्स को रेडी किया था वन वीक, टू वीक, वन मन और वन एयर, ए मन्थ रास्कल तुक अलाज क्वालिट क्वांटिटी ओफ किस चीज की उन्होंने बहुत सारी क्वांटिटी में मंग वाया था सिल्वर, यान, गोल्ड थ्रेड और फाइन कोटन, गोल्ड थ्रेड ये नेक्स पेटा, फिलिंग दा बलेंग हैं, अपने शो करते रहते थे कि वो कपड़े को बुन रहे हैं He gave up his dash habits उसने अपनी कैसी आदते छोड़ दी थी foolish habits आगे true false है The emperor's tada clothes and praised it जब emperor ने देखा तो उसकी praise की प्रशंसा की true The emperor's gave up his foolish habits क्या राजा ने अपनी उनादतों को छोड़ दीया था true The children laughed when they saw the emperor बच्चे हसने लगे जब उनाने राजा को देखा true The emperor spent all the time with his ministers क्या वो पूरा time अपने ministers को देता था wrong false They wove the clothes with golden thread क्या वो जो कपड़ा बनायागा था वो golden thread से था yes true आगे question answer हम note book में करेंगे next है complete the sentence with suitable prepositions Please write a letter to your friend dash gold ink with golden ink This bucket is made dash pure steel made of pure steel The bus fell dash the river dash the bridge कहां से गिरी bridge से pull से गिरी from किसमें गिरी नदी के अंदर के वो अंदर चली गई fell into तो यहां into आएगा Sonu is preparing the breakfast dash हर फागर किस के लिए बना रहा है Sonu अपने पिता जी के लिए breakfast prepare कर रहा है के लिए तो 4 आएगा I would go to school dash my own bike मैं अपनी ही bike से school जाता है तो क्या आएगा बाई जाता था ओके तो यहां पे आएगा बाई तो यह exercise आपको अपनी book में fill करनी है ओके थैंक यू